हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS number one पे। आज हम इस सीरीज में शुरू करने वाले हैं बिहार भारत का भूगोल, geography ऑफ इंडिया। यह सीरीज़ जो है वो महेश कुमार बर्नवाल जी की नवीनतम आई हुई पुस्तक ncert saar sangrah पर आधारित है। यह बहुत ही अच्छी पुस्तक है, यदि आप चाहें तो इसे खरीद के पढ़ सकते हैं। अब यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें, जिससे बाकी सभी दोस्तों को इसका लाभ मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसमें शुरू करते हैं भारत का सामान्य परिचय। तो इसका पहला सेगमेंट है भारत किस गोलार्ध में अवस्थित है। तो भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है। भारत किस गोलार्ध में अवस्थित है? तो भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है। इसके मैप से एवं भारत के विस्तार से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं जिसको ध्यान देंगे। पहला प्रश्न ये है कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? तो भारत का अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तथा भारत का देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट के बीच स्थित है। यदि बात करें भारत की उत्तर से दक्षिण के विस्तार का, तो उत्तर से दक्षिण का विस्तार भारत का चौ बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है तथा पश्चिम से पूर्वी विस्तार उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु गौरमोता के नाम से जाना जाता है, जो कि गुजरात में स्थित है, तथा भारत का सबसे पूर्वी बिंदु जो किबिथू के नाम से जाना जाता है और यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और भारत का सबसे उत्तरतम बिंदु जिसको इंदिरा कॉल के नाम से जाना जाता है और यह लद्दाख में स्थित है, तथा भारत के सबसे दक्षिणतम बिंदु जिसको कन्याकुमारी के नाम से जाना जाता है और यह तमिलनाडु में स्थित है। इसको केप कमोरिन भी बोला जाता है। और यह याद रखेंगे, यह भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है। और यदि भारत का दक्षिणतम बिंदु पूछा जाए तो वो है इंदिरा पॉइंट, जो निकोबार द्वीप पर स्थित है।
भारत अपना सीमा पाकिस्तान के साथ तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर साझा करता है। अफगानिस्तान के साथ 106 किलोमीटर का सीमा साझा करता है। चीन के साथ तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर का सीमा साझा करता है और नेपाल के साथ सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर का सीमा साझा करता है। भूटान की बात करें तो भूटान के साथ छः सौ निन्यानवे किलोमीटर साझा करता है और म्यांमार के साथ सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर साझा करता है अपना सीमा और बांग्लादेश के साथ चार हज़ार छियानवे किलोमीटर अपना सीमा साझा करता है, जो किसी भी देश के साथ सर्वाधिक लंबा सीमा लगता है। किससे? बांग्लादेश के साथ। भारत की तट रेखा की लंबाई की बात करें तो भारत की तट रेखा की लंबाई पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का कौन सा स्थान रखता है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सातवां स्थान रखता है। आठवां स्थान याद रखेंगे अर्जेंटीना का आता है। भारतीय भूभाग का विस्तार पूर्व से पश्चिम में उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है तथा उत्तर से दक्षिण में बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है, जिसको अभी हमने ऊपर समझा है। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का लगभग दो दशमलव चार प्रतिशत है। भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दो दशमलव चार प्रतिशत है। भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है? भारत का अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य स्थित है। भारत की देशांतरीय रेखाएँ क्या निर्धारित करती हैं? तो देशांतरीय रेखाओं से समय एवं अवस्थिति का निर्धारण होता है। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो आइए देखते हैं वे राज्य कौन-कौन है जिनसे कर्क रेखा गुजरती है। सबसे पहले कर्क रेखा भारत में गुजरात, उसके बाद राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, इन आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा भारत से गुजरती है। भारत को लगभग दो बराबर भागों में कौन सा अक्षांश विभाजित करता है? तो भारत को दो बराबर भागों में साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश विभाजित करता है और साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम कर्क रेखा के नाम से जानते हैं और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा के नाम से जानते हैं।
भारत के सबसे पश्चिमी बिंदु गौर मोता जो गुजरात में है तथा पूर्वी बिंदु किबिथू जो अरुणाचल प्रदेश के मध्य सूर्योदय एवं सूर्यास्त में लगभग कितने घंटे का अंतर होता है? तो भारत के सबसे पश्चिमी हिस्सा और भारत के सबसे पूर्वी हिस्सा, इन दोनों के बीच समय का अंतर दो घंटे का होता है। भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बिरासी डिग्री किस शहर से होकर गुजरती है? तो यह जो है वो इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से होकर गुजरता है और कुल पाँच राज्यों से होकर गुजरता है। ये पाँच राज्य कौन कौन से हैं? सबसे पहले है उत्तर प्रदेश, फिर है मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। इन पाँच राज्यों से होकर ये गुजरती है। भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच मध्य समय में कितने घंटे का अंतर होता है? तो आईएसटी और जीएमटी के बीच साढ़े पाँच घंटे का अंतर होता है। यदि भारतीय मानक यमुनोत्तर पर मध्याह्न है तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित समय दो बज के तीस अपराह्न होगा। भारत का सुदूरतम दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो भारत का सुदूरतम दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है, जबकि भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कन्याकुमारी है, जिसको केप कमोरिन के नाम से भी जाना जाता है। इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार द्वीप पर स्थित है। इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? ग्रेट निकोबार द्वीप पर स्थित है। भारत का एकमात्र जिला कौन सा है जिसकी सीमा चार राज्यों को स्पर्श करती है? तो उत्तर प्रदेश का सोनभद्र भारत का एकमात्र ऐसा जिला है जिसकी सीमा चार राज्यों को स्पर्श करती है। भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बिरासी डिग्री पाँच राज्यों से होकर गुजरती है, जिसकी चर्चा अभी हमने ऊपर की है। लद्दाख और जम्मू कश्मीर का गठन 31 अक्टूबर 2019 को किया गया है। दादर व नगर हवेली तथा दमन व दीव का विलय हो गया है। संसद ने लोकसभा में 27 नवंबर 2019 को तथा राज्यसभा में 3 दिसंबर 2019 को पारित दादर व नगर हवेली दमन दीव विधेयक 2019 के माध्यम से उपरोक्त दोनों केंद्र शासित प्रदेशों का विलय कर दिया है। यानी दोनों केंद्र शासित प्रदेश दादर व नगर हवेली तथा दमन एवं दीव का विलय करके एक राज्य का गठन किया गया है।
यह पुनर्गठन 26 जनवरी 2020 से प्रभावी है। अब नए केंद्र शासित प्रदेश का नाम दादर व नगर हवेली तथा दमन दीव होगा और इसकी राजधानी दमन होगी। जो नया राज्य बना है केंद्र शासित प्रदेश, उसका नाम दादर व नगर हवेली तथा दमन व दीव होगा और उसकी राजधानी क्या होगी? दमन होगी। भारत का सबसे उत्तरतम बिंदु इंदिरा कॉल है जो लद्दाख में है। अभी हमने इसकी बात ऊपर कर ली है, पहले कर ली है। भारत की प्रमुख पर्वत श्रेणियों का उत्तर से दक्षिण में क्रम, सबसे उत्तर में है काराकोरम, उसके बाद लद्दाख, फिर जास्कर, पीर पंजाल और सबसे अंत में शिवालिक है। भारतीय मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा एक दूसरे को छत्तीसगढ़ में काटते हैं। भारतीय मानक समय एवं कर्क रेखा एक दूसरे को कहाँ काटते हैं? तो छत्तीसगढ़ में काटते हैं। भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई कितनी है? तो भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई लगभग इकसठ सौ किलोमीटर है। म्यांमार की सर्वाधिक सीमा किस सर, किस भारतीय राज्य को स्पर्श करती है? तो म्यांमार के, म्यांमार की सर्वाधिक सीमा भारतीय राज्य अरुणाचल प्रदेश को स्पर्श करती है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में दूसरा स्थान है। असम की सीमा कुल कितने राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों को स्पर्श करती है? तो असम की सीमा कुल सात राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों को स्पर्श करती है। रॉस द्वीप, नील द्वीप और हॉलॉक द्वीप का परिवर्तित नाम क्या है? तो रॉस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा गया है, नील द्वीप का नाम शहीद द्वीप रखा गया है और हॉलॉक द्वीप का नाम स्वराज द्वीप रखा गया है। आगे देखते हैं, भारत किस जल संधि द्वारा श्रीलंका से पृथक होता है? तो भारत पाक जल डमरू मध्य द्वारा श्रीलंका से अलग होता है और मन्नार की खाड़ी भी भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है, इसको याद रखेंगे। भारत के कौन सा राज्य तीन ओर से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरा है? तो भारत का त्रिपुरा राज्य जो है वो तीन ओर से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरा हुआ है। भारत के कुछ महत्वपूर्ण चैनल, कुछ महत्वपूर्ण चैनल और उनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। Nine degree channel, nine degree channel Lakshadweep और मिनिकाय के मध्य में स्थित है। नाइन डिग्री चैनल कहाँ है? लक्षद्वीप और मिनिकाय के मध्य स्थित है। एट डिग्री चैनल मालदीव और मिनिकाय के बीच में स्थित है। एट डिग्री चैनल किसके बीच स्थित है? मालदीव और मिनिकाय के मध्य स्थित है। ग्रेट या महान चैनल, ग्रेट या महान चैनल सुमात्रा और निकोबार के मध्य स्थित है।
पाक स्ट्रेट जलडम जलडमरू मध्य यह भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है। महिम क्रिक यह पतली सी निवेशिका मुंबई में स्थित है। कच्छ की खाड़ी यह पश्चिमी गुजरात में स्थित है और खंबात की खाड़ी पूर्वी गुजरात, नर्मदा और ताप्ती का मुहाना है। लक्षद्वीप सागर लक्षद्वीप और मालाबार तट के मध्य में स्थित है। लक्षद्वीप सागर कहाँ स्थित है? लक्षद्वीप और मालाबार तट के मध्य में स्थित है। मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी दक्षिण पश्चिम तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य में स्थित है। कोको स्ट्रेट, कोको स्ट्रेट जो है वो कोको द्वीप जो म्यांमार के पास है और उत्तरी अंडमान के बीच में स्थित है। डंकन पास, डंकन पास जो है वो दक्षिणी अंडमान और लघु अंडमान के मध्य में स्थित है। और ten degree channel, ten degree channel Andaman और निकोबार के मध्य में स्थित है। भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई और संबंधित राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश, यह एक चार्ट दिया गया है जिसमें भारत किस किस देश के साथ कितने अपनी स्थलीय सीमा साझा करता है और किसी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ भारत का कौन सा राज्य सीमा साझा करता है। तो सबसे पहले बांग्लादेश को देखते हैं। बांग्लादेश के साथ भारत का चार हज़ार छियानवे किलोमीटर साझा करता है और भारत और बांग्लादेश के बीच का जो सीमा रेखा है उसको रेड क्लिफ रेखा के नाम से जानते हैं। और बांग्लादेश के साथ भारत के पाँच राज्य सीमा साझा करते हैं। ये राज्य कौन-कौन से हैं? तो यह है पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम। अगला है चीन। चीन के साथ भारत स्थलीय सीमा चार हजार तीन हजार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर का सीमा साझा करता है और भारत और चीन के बीच जो सीमा रेखा है उसको मैकमोहन रेखा के नाम से जाना जाता है। और चीन के साथ भी भारत के कुल पाँच राज्य एवं केंद्रशासित प्रदेश सीमा साझा करते हैं, जिसमें लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश है। अगला है पाकिस्तान। पाकिस्तान के साथ भारत 3323 किलोमीटर का सीमा साझा करता है और भारत और पाकिस्तान के बीच का जो सीमा रेखा है उसको रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है। और पाकिस्तान के साथ भी कुल पाँच राज्य सीमा साझा करते हैं, जिसमें गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख है।
नेपाल के साथ, नेपाल के साथ भारत के कुल एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर का सीमा लगता है और इसके साथ भी कुल पाँच राज्य सीमा साझा करते हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उत्तराखंड है। म्यांमार के साथ 1643 किलोमीटर का सीमा साझा होता है और इसके साथ चार राज्य अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर अपना सीमा साझा करते हैं। भूटान, भूटान के साथ छः सौ निन्यानवे किलोमीटर का सीमा साझा होता है और इसमें कुल चार राज्य जो है कि सीमा साझा करते हैं, जिसमें पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम अपना सीमा साझा करते हैं। अफगानिस्तान के साथ 106 किलोमीटर का सीमा साझा होता है और भारत और अफगानिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है उसको डुरंड रेखा के नाम से जानते हैं और इसके साथ केवल एक राज्य लद्दाख अपना सीमा साझा करता है। आइए कुछ महत्वपूर्ण रेखा हैं जिसके बारे में हम जन जानते हैं। मैकमोहन रेखा, मैकमोहन रेखा का, मैकमोहन रेखा जो है वो भारत और चीन के बीच का जो सीमा रेखा है उसको मैकमोहन रेखा के नाम से जानते हैं। अंग्रेजों के शासन के दौरान भारत व चीन के मध्य उत्तर पूर्वी में यह सीमा रेखा 27 अप्रैल 1914 को निर्धारित किया गया था। मैकमोहन रेखा का निर्धारण कहाँ की कब किया गया था? तो 27 अप्रैल 1914 ईस्वी को इसका निर्धारण किया गया था, जिसे मैकमोहन रेखा कहा गया। इसका नामकरण सर हेनरी मैकमोहन के नाम पर किया गया है। मैकमोहन रेखा का नामकरण किसके नाम पे किया गया है? सर हेनरी मैकमोहन के नाम पे किया गया है। वर्ष 1914 में यह हुए शिमला समझौता में इसे दोनों देशों की सीमा रेखा के रूप में स्वीकार किया गया था। अगला है रेड क्लिफ रेखा। यह जो है भारत और पाकिस्तान के बीच का जो सीमा रेखा है उसको रेड क्लिफ सीमा रेखा के नाम से जानते हैं। विभाजन के पश्चात 17 अगस्त 1947 को भारत व पाकिस्तान के मध्य निर्धारित की गई सीमा रेखा, सीमा रेड क्लिफ के नाम से जाना जाता है। यानी रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण कब हुआ था? तो 17 अगस्त यानी स्वतंत्रता के दो दिन बाद 17 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को किया गया था। इस रेखा का निर्धारण बॉर्डर कमिश्नर कमीशन द्वारा किया गया था। रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण किसके द्वारा किया गया था? बॉर्डर कमीशन के द्वारा किया गया था। और इस कमीशन के अध्यक्ष थे सर सिरिल रेडक्लिफ और इन्हीं के नाम पर रेड क्लिफ रेखा रखा गया था। काराकोरम श्रेणी को उच्च एशिया की रीढ़ के नाम से जाना जाता है। बैकबोन ऑफ हाई एशिया के नाम से किसको जाना जाता है? काराकोरम को जाना जाता है। अगला है भारत एक दृष्टि में। भारत से महत्वपूर्ण कुछ, भारत से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट दिए गए हैं, आइए उस पर ध्यान देते हैं।
देश का नाम क्या है? भारत है। और भारत का अन्य नाम क्या क्या है? आर्यावर्त है, जम्बू द्वीप है, भारतवर्ष है, हिंदुस्तान है और इंडिया है। और भारत की राजधानी कहाँ है? नई दिल्ली है। और भारत की भौगोलिक स्थिति क्या है? भारत उत्तरी गोलार्ध में अवस्थित है और यूँ कहें तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। और भारत के अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है। और भारत की अगर देशांतरीय विस्तार की बात करें तो अड़सठ डिग्री साठ मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच में है। अगर इसका ज्यामितीय आकार पूछें, भारत का ज्यामितीय आकार क्या है, तो भारत का ज्यामितीय आकार चतुष्कोणीय है। भारत का मानक समय साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर भारत का मानक समय है, जो इलाहाबाद के समीप मिर्जापुर से गुजरती है। भारत का प्रादेशिक जल सीमा, भारत का प्रादेशिक जल सीमा समुद्र तट से बारह समुद्री मील तक है। और भारत का संलग्न क्षेत्र यह प्रादेशिक जल सीमा से आगे 24 किलोमीटर तक है। और भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र यह संलग्न क्षेत्र से 200 समुद्री मील तक है। और भारत की जलवायु की बात करें तो भारत की जलवायु मानसूनी जलवायु है। और भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है और यह विश्व के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का स्थान सातवां स्थान है और आठवां स्थान किसका है? कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे। कुल जनसंख्या, विश्व की कुल जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान दूसरा है। भारत का जनसंख्या दशकीय, भारत का दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर यह जो है वो सत्रह दशमलव छः चार प्रतिशत है और भारत का लिंगानुपात नौ सौ तैंतालीस है और शिशु लिंगानुपात नौ सौ हटा अठारह है और जनसंख्या घनत्व तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। भारत का कुल साक्षरता 74.04 परसेंट है और पुरुष साक्षरता पुरुष साक्षरता 82.14 परसेंट है, महिला साक्षरता 65.46 परसेंट है और अनुसूचित जाति कुल जनसंख्या का 16.6 परसेंट है। अनुसूचित जनजाति यह जो है वो 8.6 परसेंट है। भारत में राज्यों की संख्या, भारत में राज्यों की संख्या कितनी है? टोटल 28 है और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या अब आठ हो गई है। भारत में पर्वतीय क्षेत्र का विस्तार दस दशमलव सात प्रतिशत पे है। पर्वतीय क्षेत्र का विस्तार कितना पे है? दस दशमलव सात प्रतिशत पे है और पहाड़ी क्षेत्र का विस्तार अठारह दशमलव छः प्रतिशत पे है।
पठारी क्षेत्र का विस्तार सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत पे है और मैदानी क्षेत्र का विस्तार तैंतालीस प्रतिशत पे है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसकी चर्चा हम ऊपर कर चुके हैं। और भारत में द्वीपों की कुल संख्या बारह सौ आठ है। निर्जन सहित, मतलब जहाँ पे निवास नहीं है उसको भी लेकर भारत में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? बारह सौ आठ है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा से संलग्न केंद्र एवं केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या अठारह है। कितने केंद्र एवं केंद्र शासित प्रदेश, कितने राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय सीमा संलग्न करते हैं? तो अठारह राज्य। और तेल शोधनशालाओं का संख्या तेईस है और राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या पाँच सौ निन्यानवे है और देश में बड़े बंदरगाहों की संख्या तेरह है। और भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, जिसका वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टाइग्रिस है। भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है और राष्ट्रीय पक्षी मोर है और इसका वैज्ञानिक नाम पावो क्रिस्टेटस है। राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है, इसका वैज्ञानिक नाम फाइकस बेंगालेंसिस है। राष्ट्रीय पुष्प कमल है, जिसका वैज्ञानिक नाम नीलम्बो न्यूसीफेरा है। और भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ है। भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन है और इसके रचयिता हैं रविंद्रनाथ टैगोर। और राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, जिसके रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। भारत का राजकीय भाषा हिंदी है और भारत का राष्ट्रीय लिपि देवनागरी है। राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते है और इसको मुंडकोपनिषद से लिया गया है। और भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है। भारत का राष्ट्रीय नदी गंगा है और राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन है, प्लेटिनिस्टा गैंगेटिका। भारत का पुदुचेरी एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसका विस्तार भारत के तीन राज्यों में है। तीन राज्यों किसमें किसमें है? तो एक तमिलनाडु में है जो कराईकल के नाम से जाना जाता है, केरल में जो है उसे माहे बोलते हैं, एवं आंध्र प्रदेश में यमन के नाम से। इन तीनों राज्यों में पुदुचेरी का विस्तार है। आगे हम लोग देखते हैं भारत का भौतिक विभाजन, फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया।
भारतीय उपमहाद्वीप मुख्य मूलतः किस भूखंड का भाग था? तो भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः गोंडवाना लैंड का भाग था। भारत में उपलब्ध पुराचुंबकीय परिणामों से संकेत मिलते हैं कि प्राचीन काल में भारतीय भूखंड उत्तर दिशा की ओर विस्थापित हुआ है। इस बात को याद रखेंगे। भूगर्भिक संरचना की दृष्टि से भारत को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। ये कौन-कौन से भाग हैं? तो सबसा, सबसे पहला है हिमालय पर्वतीय क्षेत्र और दूसरा है उत्तर का मैदानी भाग, तीसरा है दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार। ये भारत के, भारत को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। किसके आधार पे? तो भूगर्भिक संरचना के आधार पे। सबसे पहले बात करते हैं हिमालय के समानांतर संरचनात्मक भाग। हिमालय के विषय में जानकारी लेने का प्रयास करते हैं। तो आइए जानते हैं हिमालय के बारे में। तो सबसे पहले हिमालय को वलयों एवं तीव्रता के, तीव्रता तथा निर्माण आयु के आधार पे हिमालय को चार भागों में बांटा गया है। पहला है ट्रांस हिमालय, जिसको जो तिब्बत का क्षेत्र है। दूसरा है बृहद हिमालय या महान हिमालय। उसके बाद है लघु हिमालय या मध्य हिमालय। और चौथा एवं अंतिम है बाह्य या उप हिमालय या शिवालिक हिमालय। हिमालय का निर्माण समानांतर वलय श्रेणियों में हुआ है। इनमें प्राचीनतम श्रेणी कौन सा है? तो समानांतर वलय श्रेणियों में इसका निर्माण हुआ है और इसमें सबसे प्राचीनतम श्रेणी बृहद हिमालय है। उत्तर भारत में उपमहाद्वीप क्षेत्र के सहारे विस्तृत समतल मैदान को क्या कहते हैं? तो उप हिमालय क्षेत्र, उप हिमालय क्षेत्र यानी शिवालिक की बात की जा रही है। तो शिवालिक के सहारे विस्तृत समतल मैदान को भावर के नाम से जाना जाता है। हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश कौन सा है? तो हिमालय का पर्वत पादीय प्रदेश शिवालिक है। शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में स्थित भावर क्षेत्र किस संरचना का उदाहरण है? तो भावर क्षेत्र जो है वह गिरिपद की स्थिति की संरचना का उदाहरण है। शिवालिक श्रेणी की औसत ऊंचाई 600 से 200 मीटर तक, 600 से 1200 मीटर, 600 से कितना? 1200 मीटर तक है। लघु हिमालय किन श्रेणियों के मध्य में स्थित है? तो लघु हिमालय महान हिमालय तथा शिवालिक के मध्य में स्थित है। हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रेणी शिवालिक है। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य कौन सी पर्वत श्रेणी है, स्थित है? तो नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के बीच सतपुड़ा पर्वत श्रेणी स्थित है।
हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी का नाम हिमाद्री है या इसे बृहद हिमालय भी कहते हैं। बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? तो बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई इकसठ सौ किलोमीटर है, छः हज़ार एक सौ किलोमीटर है। पीर पंजाल श्रेणी किस राज्य में अवस्थित है? तो पीर पंजाल श्रेणी जम्मू कश्मीर में अवस्थित है। पूर्वी हिमालय की तुलना में पश्चिमी हिमालय में ट्री लाइन की ऊंचाई कम है। इस बात को याद रखिएगा कि पूर्वी हिमालय की तुलना में पश्चिमी हिमालय में ट्री लाइन्स की ऊंचाई कम है और ज्यों-ज्यों हम पश्चिम से पूर्व के तरफ हिमालय में जाते हैं, हिमालय की ऊंचाई बढ़ती जाती है। उत्तराखंड के पताल तोड़ कुएं किस भाग में पाए जाते हैं? तो ये कुएं तराई भागों में पाए जाते हैं। अक्साई चीन किस क्षेत्र का भाग है? तो अक्साई चीन लद्दाख का भाग है। पश्चिमी हिमालय प्रदेश के प्रमुख प्राकृतिक संसाधन क्या है? तो पश्चिमी हिमालय प्रदेश के प्रमुख प्राकृतिक संसाधन वन है। अगला है, भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला अरावली है और याद रखेंगे यह विश्व की भी प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है। अरावली श्रेणियों की अनुमानित आयु कितनी है? तो अरावली श्रेणियों की अनुमानित आयु 600 से 570 मिलियन वर्ष है, है। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जानते हैं? सागर माथा के नाम से जानते हैं। अरावली किस प्रकार की पर्वत श्रेणी है? तो अरावली अवशिष्ट पर्वत श्रेणी है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुदी है, जिसकी ऊंचाई दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर या छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है और यह कहाँ है? केरल में स्थित है। नीलगिरी पर्वतमाला का विस्तार किन राज्यों में है? तो नीलगिरी पर्वतमाला का विस्तार तमिलनाडु एवं केरल में स्थित है। महाराष्ट्र एवं कर्नाटक के मध्य स्थित पश्चिमी घाट को किस नाम से जानते हैं? तो महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच स्थित पश्चिमी घाट को कोंकण तट के नाम से जानते हैं। इलायची की पहाड़ियाँ किन राज्यों के मध्य सीमा बनाती है? तो इलायची की पहाड़ियाँ केरल एवं तमिलनाडु के मध्य सीमा बनाती है। सेवराय पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? तो सेवराय पहाड़ियाँ तमिलनाडु राज्य में स्थित है। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट परस्पर नीलगिरी पहाड़ियों पर मिलती है। इस बात को याद रखेंगे कि पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट का मिलन स्थल कौन सा है? नीलगिरी पहाड़ी है। भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी के टू गॉडविन ऑस्टिन है, जिसकी ऊंचाई आठ छः सौ ग्यारह मीटर है। विश्व की सर्वाधिक तीव्र ढाल वाली चोटी राकापोसी लद्दाख श्रेणी में स्थित है। राकापोसी कहाँ स्थित है? लद्दाख श्रेणी में स्थित है। और विश्व की सर्वाधिक तीव्र ढाल वाली चोटी का नाम क्या है? राकापोसी है। माना दर्रा उत्तराखंड को किससे जोड़ता है? तो माना दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। नंदा देवी शिखर किस राज्य में अवस्थित है? तो नंदा देवी शिखर उत्तराखंड में अवस्थित है। अरावली श्रेणी का उच्चतम पर्वत शिखर कौन सा है? अरावली श्रेणी का उच्चतम पर्वत शिखर गुरु शिखर है, जिसकी ऊंचाई 1722 मीटर है और यह राजस्थान में स्थित है। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी याराकानियोमा किस देश में स्थित है? तो याराकानियोमा म्यांमार में स्थित है। कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है? तो कुल्लू घाटी धौलाधर तथा पीर पंजाल श्रेणियों के बीच में स्थित है। पालघाट दर्रा किन पहाड़ियों के मध्य स्थित है? तो पालघाट दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के मध्य में स्थित है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। उत्तराखंड में कोणधारी वनों एवं छोटे घासों के मैदान को बुग्याल या प्यार के नाम से जाना जाता है। लेपुलेख, माना एवं नीति दर्रा किस राज्य में अवस्थित है? तो यह उत्तराखंड में अवस्थित है। रोहतांग दर्रा किस राज्य में अवस्थित है? तो रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है। पूर्वी हिमालय में औसत हिम रेखा 3500 मीटर की ऊंचाई पर तथा पश्चिमी हिमालय में 2500 मीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है। हिमरेखा पूर्वी हिमालय में कितनी पाई जाती है? तो 3500 पर। और पश्चिमी हिमालय में हिमरेखा की औसतन ऊंचाई क्या पाई जाती, कितनी होती है? 2500 मीटर। भारत का सबसे ऊंचा हिमनद कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा हिमनद सियाचिन में है, जो लद्दाख क्षेत्र में पाया जाता है। चौराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? चौराबाड़ी ग्लेशियर केदारनाथ मंदिर के उत्तर में स्थित है, उत्तराखंड में। मेघालय का पठार किसका भाग है? तो मेघालय का पठार प्रायद्वीपीय भाग का भाग है, प्रायद्वीपीय भारत का भाग है। भारत के प्रायद्वीपीय पर्वत किस काल में निर्मित हुए थे? तो भारत के प्रायद्वीपीय पर्वत पैलियोजोइक महाकल्प में निर्मित हुआ था। अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो अरावली एवं विंध्य पर्वत के विंध्य श्रृंखला के मध्य मालवा का पठार स्थित है।
दंडकारण्य क्षेत्र कहाँ अवस्थित है? तो दंडकारण्य क्षेत्र छत्तीसगढ़, उड़ीसा और मध्यवर्ती भागों में, छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा के मध्यवर्ती भागों में स्थित है। लघु हिमालय एवं शिवालिक श्रेणी के मध्य में विस्तृत समतल संरचनात्मक स्थल को पूर्व में द्वार के नाम से जानते हैं तथा पश्चिम में दून के नाम से जानते हैं। इसको याद रखेंगे। भारत का औसत समुद्री तल किस तट से मापा जाता है? तो भारत का औसत समुद्री तट चेन्नई से मापा जाता है, जो कि तमिलनाडु में है और यह भारत के पूर्वी तट का हिस्सा है और भारत के पूर्वी तट को कोरोमंडल के नाम से जानते हैं। इसको याद रखेंगे। भारत की समुद्री तट रेखा की लंबाई कितनी है? तो भारत की समुद्री तट रेखा की लंबाई पचहत्तर सौ सत्रह किलोमीटर है। भारत के तटीय राज्यों में से किसकी सीमा सबसे लंबी है? तो भारत के तटीय राज्यों में से गुजरात की सीमा सबसे लंबी है। भारत के कितने राज्य समुद्री तटरेखा से संलग्न है? तो भारत के नौ ऐसे राज्य हैं जो समुद्री तटरेखा से संबंधित है। और गुजरात के बारे में ये भी याद रखिएगा कि यह गुजरात जो है वो पाकिस्तान के साथ स्थलीय और जल दोनों तरह से सीमा साझा करता है। भारत के तटीय राज्य, भारत के नौ तटीय राज्य हैं, वो राज्य कौन कौन से हैं उसको देखेंगे। गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एवं गोवा। ये नौ राज्य हैं जो भारत के तटीय राज्य हैं। प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर नाम किसका सूचक है? तो रत्नाकर नाम हिंद महासागर का सूचक है। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के समुद्री तट का नाम क्या है? तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश के समुद्री तट का नाम, समुद्री तट का नाम कोरोमंडल तट है, जो भारत के पूर्वी तट पे स्थित है। कन्याकुमारी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो कन्याकुमारी को केप कमोरिन के नाम से जाना जाता है और यह तमिलनाडु में स्थित है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में सर्वाधिक ऊंचाई वाली चोटी सैंडल पीक है। अंडमान व निकोबार द्वीप समूह स्थित है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या कितनी है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या पाँच सौ बहत्तर है। दस डिग्री चैनल किन दो द्वीपों को पृथक करती है? तो दस डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार द्वीप को पृथक करती है।
बैरन द्वीप अवस्थित है। बैरन द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है। श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ अवस्थित है? तो श्रीहरिकोटा पुलिकट झील में के पुल पुलिकट झील के समीप है। पुलिकट झील एक ऐसा झील है जो तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश दोनों राज्यों में स्थित, दोनों राज्यों में है। राम सेतु कहाँ प्रारंभ होता है? तो राम सेतु धनुषकोडी से प्रारंभ होता है। लक्षद्वीप कहाँ अवस्थित है? तो लक्षद्वीप अरब सागर में अवस्थित है। भारत का कौन सा द्वीप समूह प्रवाल निर्मित है? तो भारत का लक्षद्वीप समूह प्रवाल निर्मित है। मिनिकाय द्वीप भारत तट रेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है। भारत के तट रेखा के सुदूरवर्ती द्वीप समूह की श्रेणी में कौन सा द्वीप आता है? तो मिनिकाय द्वीप आता है। भारत एवं श्रीलंका के मध्य कौन सा द्वीप स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के मध्य पंबन द्वीप रामेश्वरम स्थित है। द्वीपों पर बसा हुआ भारत का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? मुंबई। द्वीपों पर बसा हुआ भारत का सबसे बड़ा सबसे बड़ा नगर कौन सा है? मुंबई है। कोरी क्रिक कहाँ स्थित है? तो कोरी क्रिक कच्छ के रण में स्थित है। और सर क्रिक विवाद किन दो देशों के मध्य में स्थित है? तो सर क्रिक विवाद भारत एवं पाकिस्तान के मध्य स्थित है, विवाद का विषय है। बुर्जिला व बनिहाल दर्रा किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो बुर्जिला व बनिहा बनिहाल दर्रा पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। हिमालय के प्रमुख ऊँचे शिखर, जिसमें एक तरफ शिखर है और किस देश में अवस्थित है और उसकी ऊंचाई कितनी है, इसको देखेंगे। पहला है mount Everest. Mount Everest Nepal में स्थित है और इसकी ऊंचाई 8848 मीटर है। काराकोरम, जिसको गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है, यह भारत में स्थित है और यह 8611 मीटर की ऊंचाई है इसकी। अगला है कंचनजंगा, भारत में स्थित है और यह आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर के ऊंचाई है इसकी। मकालू पर्वत, यह नेपाल में स्थित है और यह आठ हज़ार चार सौ इक्यासी मीटर इसकी ऊंचाई है। धौलागिरी नेपाल में स्थित है और यह आठ हज़ार एक सौ बहत्तर मीटर की ऊंचाई है इसकी। नंगा पर्वत, यह भारत में स्थित है और नंगा पर्वत की ऊंचाई आठ हज़ार एक सौ छब्बीस मीटर है। अन्नपूर्णा, यह भी भारत में स्थित है और इसकी ऊंचाई आठ हज़ार अठहत्तर मीटर है। नंदा देवी, यह भारत में अवस्थित है और इसकी ऊंचाई सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर है। कामेत, यह भी भारत में स्थित है और इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर है। नमचा बरवा, यह भी भारत में ही स्थित है और इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर है। गुरुला मंधाता, यह तिब्बत में स्थित है और इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ अट्ठाईस मीटर है।
सतलज एवं सिंधु नदी के मध्य स्थित हिमालय को, हिमालय के भाग को कश्मीर हिमालय या पंजाब हिमालय के नाम से जानते हैं। सतलज एवं सिंधु के मध्य स्थित हिमालय के भाग को किस नाम से जानते हैं? तो कश्मीर हिमालय या पंजाब हिमालय के नाम से जानते हैं। अगला है भारत की जलवायु, क्लाइमेट ऑफ भारत। किसी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करने वाला मुख्य कारक कौन सा है? तो अक्षांशीय अवस्थिति। किसी भी स्थान का या क्षेत्र का अक्षांशीय अवस्थिति यह निर्धारित करता है कि वहाँ की जलवायु कैसी होगी। जलवायु को नियंत्रित करने वाले कारकों से संबंधित शब्द। हम एक शब्द लैंडफॉर्म का प्रयोग करते हैं, इसके माध्यम से आ, आ, यह जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों को याद रखा जा सकता है। तो आइए देखते हैं। एल फॉर लैटिट्यूड यानी अक्षांश, ए फॉर एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई, N for near nearness of from sea यानी समुद्र से निकटता, डी डायरेक्शन ऑफ विंड पवन की दिशा, F for forest one, O for ocean current यानी समुद्री जलधाराएं, आर फॉर रेनफॉल वर्षा, एम फॉर माउंटेन पहाड़ या पर्वत, और एस फॉर सॉइल मिट्टी। ये सभी कारक जलवायु को प्रभावित करते हैं एवं जलवायु का निर्धारण भी करते हैं। भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा क्या है? तो ग्रीष्मकालीन मानसून की प्रवाह की सामान्य दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर है। भारत के उत्तर पश्चिम मैदान में शीत ऋतु में किसके प्रभाव से वर्षा होती है? तो भारत के उत्तर पश्चिम मैदान में पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के कारण शीत ऋतु में वर्षा होती है। भारत के किन राज्यों में शरद ऋतु में वर्षा होती है? तो भारत के पंजाब एवं तमिलनाडु के क्षेत्र में शरद ऋतु में वर्षा होती है, जिसमें पंजाब में पश्चिमी विक्षोभ के कारण होता है और तमिलनाडु में उत्तर पूर्वी मानसून या लौटता हुआ मानसून के कारण वर्षा होता है। इसको याद रखेंगे। भारत में औसत वार्षिक वर्षा लगभग 125 सेंटीमीटर है। भारत में सर्वाधिक वर्षा किन क्षेत्रों में होती है? तो भारत में सर्वाधिक वर्षा पश्चिमी घाट, हिमालय और मेघालय के क्षेत्रों में होती है। भारत में उष्णकटिबंधीय मानसून जलवायु पाई जाती है। भारत की जलवायु, भारत में कैसी जलवायु पाई जाती है? तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है तथा यहाँ सर्वाधिक वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा होता है। भारत में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून से होता है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून से होता है।
जलवायु को मानसूनी जलवायु भी कहते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च ताप और निम्न दाब हिंद महासागर से वायु के आकर्षण करते हैं, जिसके कारण प्रभावित होता है दक्षिण पश्चिम मानसून। व्यापारिक पवनें ट्रेड विंड्स, व्यापारिक पवनें जीरो डिग्री से लेकर तीस डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांशों के मध्य बहने वाली पवनें हैं। ये पवनें उपोष्ण उच्च वायु दाब कटिबंधों से विषुवत निम्न दाब, निम्न वायु दाब कटिबंधों की ओर बहती हैं। उत्तरी गोलार्ध में इन्हें उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों के नाम से जाना जाता है तथा दक्षिणी गोलार्ध में इन्हें दक्षिण पूर्वी व्यापारिक नामों, व्यापारिक पवनों के नाम से जाना जाता है। पश्चिम बंगाल और असम में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली पवनों को स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? तो इन पवनों को काल बैसाखी तथा चाय वर्षा कहते हैं। चाय वर्षा असम में कहते हैं और काल बैसाखी पश्चिम बंगाल में कहते हैं। आम्र वर्षा हम दक्षिण भारत में कहते हैं। भारत का सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो भारत का सबसे कम वर्षा वाला स्थान लेह है। कोपेन ने वर्ष 1918 में विश्व की जलवायु को कितने वर्गों में विभाजित किया था? तो कोपेन ने विश्व की जलवायु को पाँच वर्गों में विभाजित किया था। जलवायु निर्धारण के आधार, जलवायु निर्धारण के मुख्य रूप से तीन आधार हैं। पहला है वार्षिक एवं मासिक औसत तापमान, दूसरा है वार्षिक एवं मासिक वर्षा और तीसरा है वनस्पति। इसके आधार पे किसी भी क्षेत्र के जलवायु का निर्धारण किया जाता है। कॉफ़ी वर्षा एवं चेरी ब्लॉसम का संबंध है। तो कॉफ़ी वर्षा एवं चेरी ब्लॉसम का संबंध ग्रीष्म ऋतु के खत्म होते ही पूर्व मानसून की बौछार से है। इसको यह कर्नाटक से संबंधित है। आम्र वर्षा किस राज्य से संबंधित है? तो आम्र वर्षा केरल एवं तटीय कर्नाटक से संबंधित है। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का समय सामान्यतः कब से कब तक होता है? तो भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का समय जून से सितंबर तक होता है। भारत में मानसून का आगमन सबसे पहले किस राज्य में होता है? तो भारत में मानसून का आगमन सबसे पहले केरल राज्य में होता है। भारत में नॉर्वेस्टर की उत्पत्ति कहाँ होती है? तो भारत में नॉर्वेस्टर की उत्पत्ति छोटा नागपुर के पठार पर होती है। तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से हैं? तो तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीना नवंबर एवं दिसंबर है।
भारतीय मानसून को प्रभावित करने वाले घटक कौन से हैं? भारतीय मानसून को प्रभावित करने वाले घटक तिब्बत का पठार, जेट स्ट्रीम, एल नीनो एवं ला नीनो आदि है। उत्तरी पूर्व मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य तमिलनाडु है। भारत के किन क्षेत्रों में औसत वार्षिक वर्षा 200 मीटर होती है? तो भारत के जम्मू कश्मीर और पश्चिमी राजस्थान में औसत वार्षिक वर्षा 200 मिलीमीटर होता है। अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित है, किंतु उनकी जलवायु में विभिन्नता का मुख्य कारण है। उनकी जलवायु में विभिन्नता का मुख्य कारण उनकी ऊंचाई में भिन्नता है। भारत में सर्वाधिक दैनिक तापांतर किस स्थान पर पाया जाता है? तो भारत में सर्वाधिक दैनिक तापांतर राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाया जाता है। भारत में मानसून के प्र, प्रस्फोट के लिए किसे उत्तरदायी माना जाता है? तो इसके लिए पूर्वी जेट प्रवाह को उत्तरदायी माना जाता है। अगला है मिट्टी, सॉइल। भारत की मृदाओं का वर्गीकरण। तो भारत की मृदाओं का वर्गीकरण किस आधार पर किया गया है? तो उत्पत्ति, रंग, संयोजन तथा अवस्थिति के आधार पर भारत के मिट्टियों का विभाजन किया गया है। तो देखते हैं किस किस भाग में किस आ, किस नाम से इसका विभाजन किया। तो इसका विभाजन जलोढ़ मृदा, काली मृदा, लाल और पीली मृदा, लेटेराइट मृदा, शुष्क मृदा, लवणीय मृदा, पीट मृदा और वन मृदा के रूप में किया गया है। मृदा शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द, लैटिन भाषा के शब्द सोलम से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ फर्श होता है। भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो भारत के सर्वाधिक क्षेत्र में जलोढ़ या कछारी मृदा पाई जाती है। रेगुर मृदा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो रेगुर मृदा को काली मृदा के नाम से जाना जाता है। रेगुर मृदा का संबंध, रेगुर मृदा का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? तो रेगुर मृदा का सर्वाधिक विस्तार महाराष्ट्र में पाया जाता है। मालवा का पठार किस पठार में किस मृदा की अधिकता है? तो मालवा के पठार में काली मृदा की अधिकता है। काली मृदा को स्वतः जुताई वाला मृदा भी कहते हैं। स्वतः जुताई वाला मृदा किसको बोलते हैं? काली मृदा को बोलते हैं, जिसमें सिंचाई की कम आवश्यकता पड़ती है। यह मृदा कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है। कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मृदा कौन सी है? काली मृदा है। और काली मृदा को काली कपासी मृदा भी कहते हैं।
पीला रंग फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है, जबकि लाल रंग लोहे के ऑक्साइड के कारण होता है। लेटराइट मृदा मुख्यतः किन राज्यों में पाई जाती है? तो लेटेराइट मृदा मुख्यतः केरल, कर्नाटक एवं महाराष्ट्र में पाई जाती है। लोहा की अधिक मात्रा होने के कारण कौन सी मृदा दिनों दिन अनुर्वर होती जाती है, होती जा रही है? तो वह है लेटेराइट। अगला है, मृदा की क्षारीयता को कम करने के लिए जिप्सम का प्रयोग करते हैं। मृदा की क्षारीयता को कम करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? जिप्सम का प्रयोग करते हैं। लेटेराइट मृदा भारत में मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? तो लेटेराइट मृदा भारत में मुख्यतः मालाबार तटीय प्रदेशों में पाया जाता है। सबसे कम जल धारण क्षमता किस प्रकार की मृदा में होती है? तो सबसे कम दल, जल धारण क्षमता बलुई दोमट मिट्टी में होती है। पौधों को सबसे अधिक जल किस प्रकार की मिट्टी से प्राप्त होता है? तो पौधों को सबसे अधिक जल चिकनी मिट्टी से प्राप्त होता है। मृदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? तो मृदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए दलहनी फसल उगाई जाती है। चंबल घाटी का निर्माण किस भौगोलिक प्रक्रिया से हुआ है? तो चंबल घाटी का निर्माण अवनालिका अपरदन से हुआ है। चाय बागानों के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है? तो चाय बागानों के लिए लेटराइट मृदा उपयुक्त है। दोमट मृदा में कौन से कण पाए जाते हैं? तो दोमट मृदा में गाद, मृत्तिका व रेत पाया जाता है। दोमट। भारत की मृदाओं में किस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी होती है? तो भारत की मृदाओं में जस्ता की सर्वाधिक कमी होती है। गंगा के मैदान की पुरानी जलोढ़ मृदा कहलाती है। तो गंगा की मैदान की पुरानी जलोढ़ मृदा बांगर कहलाती है और नवीन जलोढ़ मृदा उसको खादर बोलते हैं। अम्लीय मृदा को कृषि योग्य बनाने हेतु किस खनिज का प्रयोग किया जाता है? तो अम्लीय मृदा को कृषि योग्य बनाने हेतु लाइम या चूना का प्रयोग किया जाता है। भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा किस राज्य में पाई जाती है? तो भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। लवणीय मृदा में नाइट्रोजन व चूने के अल्पता पाई जाती है। किस प्रकार की मृदा में नाइट्रोजन और चूने की अल्पता पाई जाती है? तो लवणीय मृदा में। जैव मृदा का रंग नीला क्यों होता है? क्योंकि अम्लीय व फेरस आयरन के कारण होता है।
पश्चिमी राजस्थान की मृदा में किस खनिज की अधिकता पाई जाती है? तो पश्चिमी राजस्थान की मृदा में कैल्शियम की अधिकता पाई जाती है। मरुस्थलीय मृदा में किस पोषक तत्व का अभाव पाया जाता है? तो मरुस्थलीय मृदा में नाइट्रोजन का अभाव पाया जाता है। मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? तो मृदा अपरदन को वनारोपण द्वारा रोका जा सकता है। भारत के सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो भारत के सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन क्षेत्रों में औसत वर्षा कितनी होती है? तो इन क्षेत्रों में 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण के संस्थापक सर जॉर्ज किंग थे तथा इसकी स्थापना 13 फरवरी उन्नीस सौ नब्बे को हुआ था। भारतीय वन वन वनस्पति सर्वेक्षण के संस्थापक कौन थे? सर जॉर्ज किंग थे। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 13 फरवरी 1890 ईस्वी को हुई थी। भारत में सिनकोना वृक्ष कहाँ पाया जाता है? भारत में सिनकोना वृक्ष दार्जिलिंग में पाया जाता है। कत्था बनाने हेतु किस लकड़ी वृक्ष की लकड़ी का प्रयोग होता है? तो कत्था बनाने के लिए खैरा के खैरा वृक्ष की लकड़ी का प्रयोग होता है। सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुदेशीय वृक्ष का उदाहरण है खेजरी एवं खेजड़ी। भारत में वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? भारत में वन संरक्षण अधिनियम वर्ष 1980 में पारित किया गया था। सागौन तथा साल के वृक्ष किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? तो सागौन और साल के वृक्ष उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वनों में पाए जाते हैं। पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी में देवदार वृक्षों का बहुलता है, इसको याद रखेंगे। बांस की कौन सी प्रजाति छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक पाई जाती है? तो बांस की लाठी बांस प्रजाति छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक पाई जाती है।